नमस्कार, स्वागत है आपका India News पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। CM Ashok Gehlot ने Rahul Gandhi की जनसभा से प्रधानमंत्री मोदी की तुलना कर BJP पर बड़ा तंज कसा है। उन्होंने कहा कि पीएम के भाषण के दौरान कुर्सियां खाली रहती हैं, लोग कुर्सियां छोड़कर चले जाते हैं। उन्होंने BJP पर हमला करते हुए कहा कि अगर पीएम की सभा में खाली कुर्सियां रहेंगी तो इससे Vasundhara राजे का भला होगा। जी हां, Gehlot के इस बयान के बाद सियासी गलियारों में जमकर हड़कंप समझ गया है। Gehlot के इस बयान को लेकर कई मायने निकाले जा रहे हैं। वहीं सीएम Gehlot ने Rahul Gandhi की तारीफ करते हुए कहा कि बांसवाड़ा में हुई जनसभा में लाखों की भीड़ थी, जबकि सीकर की आम सभा में पीएम को जनता ने आईना दिखा दिया। सीएम Gehlot जयपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान तमाम बातें बोलते नजर आए। उन्होंने इस दौरान PM Modi और BJP को जमकर साफ तौर पर निशाना साधा। PM Modi की सभा में कुर्सियां खाली रहने से Vasundhara का भला होगा। Gehlot ने यह बयान देकर सियासी पारा चढ़ा दिया है। इस बयान के माध्यम से कहीं ना कहीं Gehlot ने Vasundhara राजे की वकालत की है। उन्होंने इशारे ही इशारों में यह कहने की कोशिश की है कि राजस्थान में BJP को अपने पैर जमाने हैं तो Vasundhara को सीएम फेस घोषित करना होगा। बता दें कि BJP में सीएम फेस घोषित नहीं होने को लेकर Gehlot BJP पर लगातार हमले कर रहे हैं। इससे पहले भी उन्होंने कहा कि आखिर BJP कब तक सीएम का फेस छुपाती रहेगी। मीडिया में बातचीत करते हुए सीएम Gehlot ने राजस्थान के सीकर में हुई ईडी की कार्रवाई को लेकर केंद्र सरकार पर जमकर निशाना भी साधा। उन्होंने कहा कि ईडी, सीबीआई और जितनी भी केंद्रीय एजेंसी हैं उन्हें आने दीजिए, वे क्या कर लेंगी। उन्होंने PM Modi का बड़ा आ, साफ तौर पर हमला करते हुए कहा कि मैं तो उनसे भी बड़ा फकीर हूं, मैंने तो एक ग्राम सोना भी नहीं खरीदा, ना ही कोई जमीन या प्लॉट खरीदा है, मेरे पास कोई प्रॉपर्टी भी नहीं है। मुख्यमंत्री आवास खाली करना पड़ता तो मुझे किराए का मकान ढूंढना पड़ता, फिर भी BJP उन पर भ्रष्टाचार के झूठे आरोप लगाती जा रही है। सीएम Gehlot ने BJP पर हमला करते हुए कहा कि उन पर भ्रष्टाचार का झूठा आरोप लगाए जा रहे हैं, जबकि पूरे जिस तरीके से शासनकाल के दौरान उन्होंने एक बार भी एंटी करप्शन ब्यूरो को फोन नहीं किया कि इसको पकड़ो, इसको मत पकड़ो। एज जिस तरीके से एसीबी ने अपना निष्पक्ष होकर काम किया है और उन्होंने यूपी में सीएम योगी आदित्यनाथ का नाम लिए बगैर हमला करते हुए कहा कि वहां बिना मुख्यमंत्री की मंजूरी के बिना किसी अफसर के खिलाफ कार्रवाई नहीं की जाती। BJP राजस्थान को यूं ही बदनाम कर रही है। राजस्थान में एसीबी के छापों में बड़े-बड़े अफसर पकड़े गए, आरपीएससी मेंबर तक पकड़ा गया। राजस्थान में जीरो टॉलरेंस होने के बावजूद भी BJP झूठा आरोप लगाती है। सीएम Gehlot ने BJP के भ्रष्टाचार को लेकर लगाए गए आरोप को पर उल्टा BJP पर करप्शन का आरोप लगा दिया। उन्होंने कहा कि उन लोगों से पूछिए कि उनके पास इतना पैसा कहां से आया और उन्होंने चार चार मंजिल के बंगले कैसे खड़े कर लिए। ये लोग कोई काम धंधा करते हैं क्या? इन लोगों के पास पैसा कहां से आया? क्या ये लोग कोई IT उद्योग का काम करते हैं? ये लोग खुद करप्ट हैं। वहीं उल्टा हम पर आरोप लगाते हैं। सीएम Gehlot ने अपनी चोट को लेकर भी भाजपा पर साफ तौर पर पलटवार किया। उन्होंने कहा कि मेरे दोनों पैरों के अंगूठों में चोट लगी हुई है, एक अंगूठे के तीन टुकड़े हो गए हैं और एक अंगूठे का नाखून पूरा बाहर निकल गया है। ऐसे में एयरलाइन फ्रैक्चर हो गया है। उन्होंने कहा कि ये सब सिटी स्कैन की रिपोर्ट में देखा जा सकता है, लेकिन इसके बावजूद भाजपा के नेता कह रहे हैं कि केवल कील चुभ गई है, ये लोग बड़े निम्न स्तर के लोग हैं। ऐसे में Gehlot लगातार भाजपा पर निशाना साधते नजर आए। भाजपा की तमाम चीजों को लेकर, चाहे वो भ्रष्टाचार हो, चाहे फिर PM Modi की रैली हो, उन पे कुर्सी खाली हो, या फिर Vasundhara राजे को लेकर अपना बयान हो, या सीएम ने साफ तौर पर भाजपा के सीएम चेहरे पर उठाए सवाल हो, ऐसे में इन तमाम सवालों के जवाब क्या भाजपा अपने वारों के द्वारा अशोक Gehlot को देगी? तमाम अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें India News. धन्यवाद।